जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे bs sharma bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, हल्दी के द्वारा अनेक प्रकार के टोटके होते हैं। दोस्तों, हल्दी का महत्व तो बहुत ज़्यादा होता है। हमारे ग्रंथों में, शास्त्रों में हल्दी के इतने प्रयोग बताए हैं, हजारों उपाय हल्दी के द्वारा बताए गए हैं। दोस्तों, हल्दी का प्रयोग आप अपने रसोई घर में भी करते हैं। प्रत्येक गृहस्थी के घर में, प्रत्येक सन्यासी वानप्रस्थी घर में हल्दी का प्रयोग होता है। दोस्तों, आप जानते हैं माता लक्ष्मी को पूजा के समय दीपावली पर हल्दी से पूजा की जाती है। हल्दी को सबसे पवित्र माना जाता है। विवाह शादी में भी हल्दी का प्रयोग होता है। तो दोस्तों, हल्दी के कुछ ऐसे उपाय बता रहे हैं जिनको करने से हर समस्या का समाधान हो जाएगा। हल्दी के अचूक टोटके हैं। घर में धन की वर्षा होगी। हल्दी के टोटके आपको मालामाल कर सकते हैं, आपकी हर मनोकामना को पूरी कर सकते हैं। इन उपायों को आप जरूर करें। दोस्तों, आपको करना यह है, सबसे पहला, अगर आपके शत्रु आपको परेशान करते हैं, आप बहुत ज्यादा पीड़ित हैं, आपके गुप्त शत्रु आपके बड़े हुए हैं, तो आपको करना क्या है कि गुरुवार के दिन एक बगुलामुखी यंत्र रख लें। अगर बगुलामुखी माता का मंदिर पास में तो ठीक है, नहीं बगुलामुखी माता का यंत्र रख लें और उसके सामने गुरुवार को घी का दीपक जलाएं, गाय के घी का जलाएं या वैसे घी का जलाएं, शुद्ध देसी घी का, तो उसमें थोड़ी एक चुटकी हल्दी जरूर डाल दिया करें और बगुलामुखी माता को हल्दी का टीका लगाएं। देखना आपके शत्रु जो हैं आपके प्रभाव से प्रभावित हो जाएंगे, आपके सामने नतमस्तक हो जाएंगे। अगर शादी में रुकावट आ रही है तो गुरुवार के दिन एक चुटकी हल्दी जल में डाल करके उससे स्नान करें। साथ में जो है हल्दी का टीका लगाएं और एक आटे के पेड़े पर थोड़ी भीगी की चने, भीगी हुई चने की दाल, गुड़, हल्दी लगा करके गाय को खिलाएं तो शादी की रुकावट दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर घर में धन में बरकत में कमी है, पैसा आता है पर रुकता नहीं है, तो आपको करना क्या है, हल्दी की गांठ लेनी है। एक हल्दी की गांठ लें और अगर साथ में काली हल्दी मिल जाए तो काली हल्दी भी ले लें और उसमें 5 या 7 दाने रक्त गुंजा के लें और उन पर हल्दी छिड़क करके और उन्हें लाल कपड़े या पीले कपड़े में बांध करके माता लक्ष्मी के मंत्र का जाप करके ओम महालक्ष्मी नमः या ओम श्री ह्रीं क्लीं ह्रीं महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करके अपनी तिजोरी में रख दें। देखना धन की बरकत शुरू हो जाएगी, धन संबंधी समस्या का निवाधान हो जाएगा।
दोस्तों, अगर किसी के कार्य में सफलता नहीं मिलती, नौकरी को जाते ही नौकरी में सफलता नहीं मिलती है, तो आप जो है दही में थोड़ी सी हल्दी डाल करके उसका टीका लगा के जाएं, देखना उस समस्या का समाधान होगा, आपको नौकरी इंटरव्यू में सफलता मिलेगी। अगर आपके किसी भी कार्य में रुकावट आ रही है तो एक हल्दी की गांठ लेकर के गुरुवार के दिन उसे या तो अपने पर्स में रख लें केले का स्पर्श करा के, या उसमें धागे के द्वारा अपने बाजू में या गले में धारण करने। देखना आपकी गृहस्थी संबंधी, शादी से संबंधित, संतान से संबंधित हर समस्या का समाधान होने लग जाएगा। दोस्तों, ये हमने हल्दी के कुछ उपाय बताए। अगर आपको हमारी ये जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्णा।